हेलो दोस्तो मैं हीमन पावर एक भाए फैस स्वागत करता है अपने चैनल पे तो आपके लिए लेकि आच चुका हूँ तो एल्ट्रोस की डेटेल वाकराण वीडियो, ये वे रिंट है XZ+, जो कि टॉप वे रिंट होने वाला है, तो इस की डेटेल वाकराण वीडियो हम करने वाले हैं आज, क्या कुछ नया है देखते हैं इस एल्ट्रोस में So guys, moving on with front, तो bonnet आपको same देखने को मिला है, और chrome की यूज हुए है, यहां पर dark chrome यी से कैसे थे हैं, प्रोडेक्टर हैलम्स और high beam halogen और नीचे fork lamps पे उकल सी में, कुछ mat finish में guidings देखने को मिल रही हैं यहां पर, ऐसा दिखता है front, towing hooks का भी यहां पर provision मिल रहा है, both side आपको hashtag dark की bashing आपको देखने को मिलेगी और turn indicators अभी भी body पे हैं, mirrors पे नहीं हुए है, expected था कि mirrors पे होंगे, driver side की बात करें तो keyless entry का provision अभी भी मिल रहा है, कोई cladding यूज नहीं हुए, बेकुल high gloss map आपको body मिलेगी यहां पर, black में, काफी awesome लग लिए, उपर shark fin antenna नहीं है, normal antenna ही मिल लगा, ऐसा दिखता है driver side, तो guys करते हैं थोड़ा सा interior explore, देखते हैं क्या कुछ अलग है, तो gate की अगर gate की बात करें तो all black interior के साथ साथ, पूरा जो door पैड़ है पूरा all black होंगे है, ORVM और windows के control आपको same मिलेगे, यहां पर कुछ fabric है, soft touch, कुछ ऐसा है, अंदर की तरफ जो seats है, यहां पर आपको literate seats मिलने वाली है, इसमें, height adjustment इसमें नहीं मिलेगा, engine star stop button, headlight के controls, AC winds पे dark chrome का use हुआ है, और कुछ ऐसी MID है, same है, Delhi AC, cruise control के option मिलेगा, top variant के वाई से, ambient lightning मिलेगी, AC controls है, 5-speed gear knob, 2 cup holders और armrest adjustable मिलेगा, इसके अंदर भी कुछ space है, तोड़ी बहुआ, जिसमें अपना समान रख सकते हैं, front में USB का support और 12V का charging port भी है, harmon का 8-speaker system मिलेगा, IRVMs, और rooftop भी पूरा all black हो चुगा है, इस dark edition में, आप देख सकते हैं, glove box अगर बात की जाये तो देखते हैं, जी हाँ यह भी पूरा dark कर चुगे हैं, glove box अच्छा गासा मिलता है, चलिए पीछे देखते हैं, पीछे भी पूरा door pad आपको black मिलेगा, कुछ ऐसी look है, काफी premium लग रहा है, डैदरेट शीट्स यहां पर मिलेगी, एज़स्टेबल हेड्रेस्ट मिलेगा, एसी इवेंट्स भी मिलेगे पीछे, और 12 port का चार्जर सपोर्ट यहां पर भी मिलेगा, कुछ ऐसा दिखता है कीविंग, काफी अच्छा लग रहा है, रियर की अगर बात की जाए, तो काफी जादा premium आपको लुक्स देखने को मिलने वाली है, हैस्टेग dark altros में, और दो parking sensors ultrasonic मेलेंगे, नीचे scuff plate जो है, उसमें headlamps मिलेंगे, altros black mat में देखने को मिलेगा, camera और rear wiper washer, defogger आपको सब मिलेगा, इसमें XZ Plus variant में, तायर की अगर बात की जाए तो 16-inch के profile वाले Goodyear के तायर आपको देखने मिलेंगे, इसमें भी dual tone है, काफ़ी अच्छा लग रही है ये भी, boot open करके देखते हैं, तो boot भी आपको 345 liters का decent size मिलने माला है, पार्सल ट्रे, यहां पर grabbing handle भी मिलेगा, जिससे आपको बन करने माशानी होती है, पर पारे या ए reaches एश्पे टायर को स्टी विल मिलेगा, तो दर के वो भी करने माशानी करने मुस्पलाय क्रीच को बन ethics, लुड्माभत, जो यहां लुड्ज विन आपको जह सुझाष दक दलने मैं, झाल झाल